नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में R O R O exam यानी कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का हिंदी पेपर सेट सी का आंसर की हम लोग देखेंगे। और यह परीक्षा यानी कि पाँच दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को आयोजित हुई थी और ये आपका सेकेंड मीटिंग का पेपर है जिसमें हिंदी से साठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उसका आंसर की हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों यदि आप Unacademy पे U P P S C या U P triple S C exam की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy लर्निंग ऐप से जुड़ के आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जा करके Unacademy का जो है लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करने के बाद आप अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन करेंगे। उसके बाद आप अपने गोल को सिलेक्ट करेंगे, यानी कि आपको कौन से एग्जाम की प्रिपरेशन करना है। फिर आप जो है उसे रिलेटेड वीडियो आपके सामने जो है दिखने लगेगा। फिर आप सब्सक्रिप्शन लेने के बाद जो है आप वीडियो को देख सकते हैं। Unacademy ज्वाइन करने के एडवांटेज आप देख सकते हैं यहाँ पे। फिर है U P P S C prelims G S paper first का जो है टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है, आप इसे ज्वाइन कर कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक इसका दे दिया गया है। उसके बाद है विजयी भव U P P S C P C S mains का टेस्ट सीरीज कराया जा रहा है, आप देख सकते हैं शेड्यूल इसका। फिर है करेंट टाइम्स, जो कि एवरी मंडे टू फ्राइडे जो है करंट अफेयर्स जो है आपको कराया जाता है, बीस क्वेश्चन बीस मिनट के लिए। उसके बाद बैच कोर्सेज जो अभी अवेलेबल हैं, U P P S C mains optional जो है स्टार्ट हो गया है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इसका। फिर है U P P S C P C S mains के जो बैचेज हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे। फिर आपका मेंस जी एस पेपर थर्ड के लिए भी जो है बैच शुरू कर दिया गया है। और U P P S C का आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, चाहे lower P C S, R O A R O, U P S I, U P triple C PET exam, लेखपाल, बी ई ओ या फिर ऑप्शनल कोर्स का जो सभी आपको जो है बैच यहाँ पे Unacademy पे मिल जाएगा। तो ज्वाइन करने के लिए हमारा रेफरल कोड examlearner जरूर यूज कीजिएगा, जिससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। U P P S C और U P triple C subscription fees आप देख सकते हैं यहाँ पे। और यदि हमारा रेफरल कोड आप यूज करेंगे examlearner तो एडिशनल आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं सामान्य हिंदी का पेपर है और ये सीरीज सी है। तो सबसे पहला जो प्रश्न था इसमें सामान्य हिंदी में आप देख सकते हैं कि एक वाक्य में विशेषण अशुद्ध है वह कौन सा है। तो इसमें आप देख सकते हैं ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सुंदरी लड़की दिया गया, ये अशुद्ध है। दूसरा प्रश्न है कि हुतासन का पर्यायवाची पूछा गया है, क्या होगा, तो अग्नि हो जाएगा सही ऑप्शन बी ऑप्शन। और तीसरा है कि जो तोला जा सके उसके लिए एक शब्द क्या होगा, तो परिमेय हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न है बिजली का पर्यायवाची पूछा गया है, तो दामिनी सही हो जाएगा, डी ऑप्शन। और पांचवा प्रश्न है जो युद्ध में स्थिर रहता है इन अनेक शब्दों के लिए एक शब्द क्या होगा, तो युधिष्ठिर, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। छठवां प्रश्न है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा होगा, तो परीक्षा इसमें सही लिखा हुआ है, सी ऑप्शन सही होगा।
सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्पों में से चंचरीक शब्द का पर्यायवाची पूछा गया क्या होगा? तो भंवरा यानी कि भ्रमर सही हो जाएगा, बी ऑप्शन। आठवां प्रश्न है, चौथा का तत्सम शब्द क्या होगा? तो चतुर्थ हो जाएगा, डी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में हस्ती किस शब्द का तत्सम रूप है? तो यह हाथी का तत्सम है हस्ती, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। दसवां प्रश्न है, आवर्तक का विपरीतार्थक शब्द यानी कि विलोम बताना है, तो अनावर्तक, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, वह कवि जो तत्काल कविता करे उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो आंसू कवि कहलाता है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो दाढ़ी, ये तद्भव है, इसका तत्सम होता है दृष्टि का। अगला प्रश्न है, जो किसी विषय का ज्ञाता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो विशेषज्ञ सही हो जाएगा, डी ऑप्शन। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक वर्तनी शुद्ध है कौन सा? तो कवयित्री सही लिखा हुआ है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अपर्णा शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो पार्वती, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सोलहवां प्रश्न है, सब कुछ जानने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? तो सर्वज्ञ सही हो जाएगा, सी ऑप्शन। सदाचार का विलोम क्या होगा? तो कदाचार हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और जिसकी विशेषता बताई जाए उसे कहते हैं, तो विशेष कहलाता है वो, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और बिना पलक झपकाए उसके लिए एक शब्द होगा, तो निर्निमेष, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बीसवां प्रश्न है, पांडु शब्द विशेषण की दृष्टि से है, तो विशेषण और विशेष्य दोनों है, ये सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में तत्सम शब्द कौन सा है? तो पंक्ति, ये तत्सम शब्द है। अगला प्रश्न है, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति, इन अनेक शब्दों के लिए एक शब्द क्या होगा? तो रिक्त कहलाता है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। तेईसवां प्रश्न है, कोई आदमी आया है वाक्य में प्रयुक्त विशेषण है, तो यह अनिश्चयवाचक विशेषण है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। चौबीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द क्या होगा? तो यौवन, ये तत्सम शब्द है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है यानी कि गलत है? तो ए ऑप्शन याज्ञवल्क्य जो दिया गया है ये गलत है। और छब्बीसवां प्रश्न है, निम्नांकित में से तद्भव शब्द चुनिए। तो बांझ ये तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है बंध्या। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है कौन सा? ध्यान दीजिएगा, नहीं है पूछा गया, तो अवनी ये पृथ्वी का पर्यायवाची नहीं है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, गौरव का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो लाघव हो जाएगा, बी ऑप्शन सही। और निम्नलिखित में एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन सा है?
तो बी ऑप्शन यहाँ पे शुद्ध है, उसने मुक्त हस्त धन लुटाया, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में विशेष शब्द बताना है। तो विशेष से यहाँ पे जो है डी ऑप्शन, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है, मेरे हिसाब से डी सही होना चाहिए, और आप लोग जो लगेगा जो है कौन सा ऑप्शन सही होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा जरूर। इकतीसवां प्रश्न है, एक की वर्तनी शुद्ध है, तो इसमें बी ऑप्शन जो है सही है, आधिकारिक। बत्तीसवां प्रश्न है, सौ गुना लंबा में विशेषण कौन सा भेद है? तो गणनावाचक है ये, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। तिमिर का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो अंधकार हो जाएगा, डी ऑप्शन सही। अमृत का विलोम पूछा गया है, तो अमृत का विलोम विष हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। पैंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन सा है? तो इसमें भी जो है दो में कन्फ्यूजन है, या तो ए हो सकता है या फिर जो है सी। तो आपके हिसाब से कौन सा ऑप्शन सही होगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। जो है बी आपका गलत है, डी भी गलत है, तो इसमें ए या सी में से कोई हो, होगा सही। अगला प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो प्रामाणिक तो ये शुद्ध शब्द है। घोड़ा का उपयुक्त तत्सम क्या होगा? तो घोड़ा का हो जाएगा घोटक, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अनुरक्ति का विपरीतार्थक शब्द पूछा गया है, यानी कि विलोम, तो अनुरक्ति का विलोम हो जाएगा विरक्ति, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। उनतालीसवां प्रश्न है, करपट का तद्भव रूप क्या होगा? तो कपड़ा हो जाएगा, डी ऑप्शन सही। आधुनिक का विलोम पूछा गया है तो प्राचीन हो जाएगा। और इनमें से वसुधा का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो सरोवरी हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे सही। प्रताप सिंह का घोड़ा काला है, इनमें काला शब्द विशेषण की दृष्टि से क्या है? तो काला जो है आप देख सकते हैं घोड़ा के बाद है, तो इसलिए विधेय विशेषण हो जाएगा। यदि पहले रहता तब विशेष विशेषण होता, लेकिन घोड़ा के बाद काला दिया गया इसलिए विधेय विशेषण हो जाएगा। तैंतालीसवां प्रश्न, अनुग्रह का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो अनुग्रह का हो जाएगा विग्रह। अगला प्रश्न है, चोर का पर्यायवाची शब्द, तो खनक हो जाएगा, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और इसमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द क्या होगा? चार ऑप्शन है, तो अनुकूल इसमें शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। छियालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा होगा? तो अग्ना ये तद्भव है, इसका तत्सम होता है अग्रहायण। अगला प्रश्न है, इनमें से विलोम शब्दों का एक सही युग्म कौन सा है? तो आदृत, तिरस्कृत ये विलोम शब्द हैं। अड़तालीसवां प्रश्न है, जिसकी आशा ना की गई हो उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? तो अप्रत्याशित, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और इनमें से प्रथम का उपयुक्त विलोम पूछा गया है, प्रथम का विलोम तो अंतिम हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जो ईश्वर में विश्वास रखता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो आस्तिक हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और यदि पूछा जाता जो ईश्वर में विश्वास न रखता हो तो उसे नास्तिक कहा जाता, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, कम बोलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो मितभाषी कहा जाता है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। चंद्रहास का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो तलवार हो जाएगा, बी विकल्प सही यहाँ पे। और निम्नांकित में एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन सा है? तो बिना टिकट यात्रा दंडनीय है, ये शुद्ध है आपका, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ये में आप देख सकते हैं अनेकों नहीं होता, अनेक होता है, अनेक खुद जो है बहुवचन है तो अनेकों जो है आपका गलत हो जाएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न, गोधूम का तद्भव शब्द क्या होगा? तो गोधूम का तद्भव होगा गेहूं, गोधूम तत्सम शब्द है गेहूं का। अगला प्रश्न आपका, नैसर्गिक का विलोम शब्द पूछा गया है तो कृत्रिम हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। जीभ का पर्यायवाची पूछा गया है तो रसना हो जाएगा, बी ऑप्शन सही। और प्रयागराज में दसवां व्यक्ति कोरोना पीड़ित है में दसवां शब्द पूछा गया है क्या है? तो क्रम हो जाएगा यहाँ पे, क्रमवाचक विशेषण, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जैसे कि पहला, दूसरा, तीसरा, तो ये क्रम होगा, तो इसी तरह दसवां पूछा गया है केवल, तो क्रमवाचक विशेषण हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से खेलना शब्द से बना विशेषण क्या होगा? तो खिलाड़ी हो जाएगा, सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक शब्द विशेषण नहीं है, कौन सा? तो इसमें अचार ये विशेषण नहीं है। और अंतिम प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा होगा इसमें? तो बी ऑप्शन आप देख सकते हैं, अधीन जो लिखा हुआ है ये शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, बाकी सभी गलत हैं। ए में अधीन लिखा हुआ है, सी में आधीन है, ये भी गलत है, डी में आधीन है, ये भी गलत है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। तो ये साठ प्रश्न था हिंदी में जो पूछे गए थे, और फर्स्ट पेपर जी एस का था, उसका भी जल्द ही आपको आंसर की मिल जाएगा, जिसमें एक सौ चालीस क्वेश्चन पूछे गए थे और हिंदी में साठ क्वेश्चन पूछे गए थे। तो हिंदी सेट सी का पेपर था, आप लोग जो है मिलान कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपका स्कोर कितना हो रहा है। हालांकि पेपर बहुत ही था, सबका जो है पचास प्लस ही जो है सही होगा। तो दोस्तों वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पी डी एफ इसका पेपर का हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पी डी एफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।